Hello students, welcome to our channel learning notebook. आज इस वीडियो में हम क्लास टू इंग्लिश ग्रामर का टॉपिक डिस्क्राइबिंग वर्ड्स समझेंगे। डिस्क्राइबिंग वर्ड्स को हम एडजेक्टिव्स भी कहते हैं। और स्टूडेंट्स, हम इस वीडियो में बहुत सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस करेंगे जिससे आपको ये टॉपिक बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। So let's start and first understand what are describing words और adjectives. Adjectives are describing words. तो सबसे पहले तो ये याद रखिए कि एडजेक्टिव्स और डिस्क्राइबिंग वर्ड्स दोनों एक ही चीज हैं। They describe persons, places, animals और थिंग्स। तो वो डिस्क्राइब करते हैं पर्सन, प्लेसेस, एनिमल्स और थिंग्स को। उनका क्या डिस्क्राइब करते हैं? उनकी क्वालिटी डिस्क्राइब करते हैं। वो बताते हैं कि पर्सन की क्या क्वालिटी है, वो कैसा है, जगह की क्या क्वालिटी है, वो कैसी है। इसी तरह से एनिमल्स की क्या क्वालिटी है, वो कैसे हैं, चीजों की क्या क्वालिटी है, वो कैसी है। Let's see some examples. She is a lovely girl. अब यहाँ पे देखिए तो इस सेंटेंस में गर्ल कैसी है? लवली है। तो ये जो लवली है वो गर्ल की क्वालिटी बता रहा है, उसको डिस्क्राइब कर रहा है, तो ये एडजेक्टिव है। The giraffe is a cute animal. Animal की क्वालिटी बता रहा है, कौन सा वर्ड? क्यूट। ये बता रहा है कि एनिमल कैसा है, डिस्क्राइब कर रहा है उसको, तो क्यूट एक एडजेक्टिव है। This is a heavy bag. अब देखिए बैग को डिस्क्राइब कर रहा है वर्ड हैवी, बता रहा है कैसा बैग है, हैवी बैग है, ठीक है, तो हैवी एडजेक्टिव है। Taj Mahal is a beautiful monument. अब इस सेंटेंस में मॉन्यूमेंट को कौन सा वर्ड डिस्क्राइब कर रहा है? ब्यूटीफुल। उसकी क्वालिटी बता रहा है, बता रहा है कि कैसा मॉन्यूमेंट है, beautiful. Beautiful is an adjective. Adjectives also tell us about the colour, shape and size. तो स्टूडेंट्स, क्वालिटी के अलावा एडजेक्टिव्स हमें कलर, शेप और साइज भी बताते हैं। Look at these examples. He is a tall boy. अब यहाँ पे हमें पता चल रहा है कि जो बॉय है वो टॉल है, ठीक है, तो ये एक एडजेक्टिव है, इसने हमें साइज बताया बॉय का, ठीक है। Next, this is a fat hen. अब यहाँ पे हेन कैसी है? मोटी है, फैट है, तो उसकी क्या बताई है? उसकी शेप को डिस्क्राइब करा है यहाँ पे। इसी तरह से this is a red balloon. अब बैलून कैसा है? रेड कलर का है, तो यहाँ पे उसका कलर डिस्क्राइब करा है बैलून का। तो क्वालिटी के अलावा एडजेक्टिव्स हमें कलर, शेप और साइज भी बताते हैं।
अब स्टूडेंट्स, इस सब के अलावा adjectives also tell us how many there are, यानी वो हमें उनकी क्वांटिटी भी बताते हैं। For example, he has two balloons. अब यहाँ पे देखिए हमें ये पता चल रहा है कि बैलून्स कितने हैं, टू। तो ये जो टू है ये भी एक एडजेक्टिव है, ठीक है। Another example, there are five girls. कितनी गर्ल्स हैं? Five. So five is also an adjective. तो अब स्टूडेंट्स आपको ये तो समझ में आ गया है कि एडजेक्टिव्स क्या होते हैं, वो किसे और कैसे डिस्क्राइब करते हैं। दूसरी बात मैं आपको बताना चाहूंगी that adjectives are usually placed before the nouns they describe, यानी एडजेक्टिव्स ज्यादातर नाउन से पहले, जिन्हें हम नेमिंग वर्ड्स भी कहते हैं, उनके पहले लगे होते हैं। जैसे कि लवली गर्ल। अब यहाँ पे गर्ल जो है वो एक नाउन है, गर्ल, तो इससे पहले लगा हुआ है एडजेक्टिव लवली। इसी तरह से हैवी बैग, यहाँ पे हैवी एडजेक्टिव है और बैग नाउन है। टॉल एनिमल, टॉल एडजेक्टिव है, एनिमल नाउन है। ब्यूटीफुल मॉन्यूमेंट, ब्यूटीफुल एडजेक्टिव है और मॉन्यूमेंट नाउन है। But sometimes adjectives may be placed after the nouns as well. For example, the girl is lovely. तो यहाँ पे गर्ल कैसी है? लवली है, पर ये एडजेक्टिव लवली गर्ल से पहले नहीं बाद में लिखा गया है। In the same way, this room was empty. Room कैसा था? एम्प्टी था, बट एम्प्टी को रूम से पहले ना लिखकर उसको बाद में लिखा गया है। Another example, her voice is sweet. Voice कैसी है? स्वीट है, तो स्वीट को वॉइस से पहले नहीं लिखा गया, बाद में लिखा गया है। तो याद रखिए, at times adjectives may be placed after the noun as well. ज्यादातर नाउन से पहले ही होते हैं, पर ऐसे भी केसेस होते हैं जब वो नाउन के बाद लिखे जा सकते हैं। Now students, we will do a practice exercise. Question is, underline the adjectives or describing word. तो हमें यहाँ पे सेंटेंसेस गिवन है, हमें उसमें एडजेक्टिव्स जिन्हें हम डिस्क्राइबिंग वर्ड्स भी कहते हैं वो अंडरलाइन करने हैं। पहला sentence, the rainbow has seven colours. कितने कलर्स हैं रेनबो के? सेवन। तो सेवन क्या हुआ? Adjective. Father brought me a new set of brushes. कैसी ब्रशेस? न्यू। तो न्यू हुआ adjective. Next, the old man could not cross the deep river. अब यहां देखिए कैसा मैन है, मैन को क्या डिस्क्राइब करा हुआ है? ओल्ड। तो एक तो ये एडजेक्टिव हो गया ओल्ड। अब यहाँ पे एक और एडजेक्टिव है, रिवर को डिस्क्राइब करा हुआ है, कैसी रिवर है? डीप। तो डीप भी एक एडजेक्टिव है।
Lovely roses grow in the garden. कैसे रोजेस हैं? लवली। तो लवली एक एडजेक्टिव है। 15 children took part in the race. How many children? 15. So 15 is an adjective. The oranges are ripe and juicy. What kind of oranges are these? Ripe and juicy. So we will underline both these words. Both are adjectives. Let's see some more sentences. The little child refused to take the bitter medicine. अब इधर देखिए, सबसे पहले चाइल्ड के बारे में बताया हुआ है कि वो कैसा है, लिटिल। तो लिटिल को अंडरलाइन कर लेते हैं। फिर हमें मेडिसिन के बारे में बताया हुआ है, मेडिसिन कैसी है, बिटर यानी कड़वी। तो बिटर को भी हम अंडरलाइन कर लेंगे, दोनों एडजेक्टिव्स हैं। Next, Rahul is intelligent but lazy. अब इधर राहुल को डिस्क्राइब करा हुआ है, कैसा है वो, इंटेलिजेंट भी है और लेजी भी है। So we'll underline both these adjectives. Rinku has a very sweet voice. Voice बताई गई है कि जो रिंकू की आवाज है वो बहुत स्वीट है। So sweet is an adjective. The grass in the lawn is soft and green. Grass कैसी है? सॉफ्ट और ग्रीन। ठीक है। Next, the sky was clear and blue. Sky को डिस्क्राइब करा है कि वो कैसा था, क्लियर और ब्लू। तो दोनों को अंडरलाइन कर लेते हैं। Next one, Deepika bought a red ribbon. कैसा, किस कलर का रिबन? रेड रिबन। तो रेड को मार्क कर लेंगे इधर। Now next question is, put the right adjective और डिस्क्राइबिंग वर्ड इन ईच सेंटेंस। अब यहाँ पे स्टूडेंट्स हमें ये कुछ एडजेक्टिव्स गिवन हैं और हमें सेंटेंसेस गिवन है, हमें इन एडजेक्टिव्स को सेंटेंसेस के अकॉर्डिंग फिल करना है। सेंस बननी चाहिए सेंटेंस की, ऐसे हमें चूज करने हैं ऊपर से एडजेक्टिव्स। पहला sentence, I like dash roses. अब रोजेस के बारे में हमें रोजेस को डिस्क्राइब करने के लिए यहाँ पे कौन सा एडजेक्टिव गिवन है, ये देखिए red, I like red roses. ठीक है। Next, I can not lift this dash box. अब बॉक्स को डिस्क्राइब करने के लिए क्या एडजेक्टिव है ऊपर देखिए, ये देखिए यहाँ पे लिखा है हमें heavy, heavy, I can not lift this heavy box. ठीक है, हैवी होगा जो बॉक्स वो मैं लिफ्ट नहीं कर पा रहा, तो जो एडजेक्टिव हो रहे हैं मैं उनको ऊपर ग्रीन मार्क कर रही हूँ, अब हमें वो नहीं देखने। In winter we wear dash clothes. Winter में हम कैसे कपड़े पहनते हैं? हम विंटर में वूलन कपड़े पहनते हैं, तो इधर हम वूलन लिख देंगे। We need and dash guard for our bank. Guard की बात हो रही है कि हमें बैंक के लिए कैसा गार्ड चाहिए, देखिए इनमें से ऑनेस्ट गार्ड, ईमानदार गार्ड चाहिए बैंक के लिए।
Let's see the next sentence. Drinking water should always be dash. अब ड्रिंकिंग वाटर की बात हो रही है कि वो कैसा होना चाहिए? वो हमेशा प्योर होना चाहिए। हर हेयर is dash. अब देखिए जितने ये पाँच बचे हुए हैं, ये जो ऑरेंज में है, इनमें से हमें डिसाइड करना है हेयर के लिए क्या बचा? Curly. Her hair is curly. Those soldiers are very, soldiers के लिए हम यूजुअली क्या यूज करते हैं adjective? Brave. Those soldiers are very brave. A week has dash days. एक वीक में कितने दिन होते हैं? Seven. So we'll write seven here. Dash children often lose their things. अब देखिए दो ही एडजेक्टिव्स इधर ऊपर बचे हैं। कैसे बच्चे अपनी चीजें खो देते हैं? Careless. There is a dash house near our house. There is a large house near our house. ठीक है स्टूडेंट्स, अब आपको समझ में आ गया हो कि कैसे हम ऐसे क्वेश्चंस भी हमें आ सकते हैं, उनको कैसे हमें सॉल्व करना है। Now let's do another question. Match the opposite of the following adjectives. तो यहाँ पे हमें ये दो कॉलम्स दिए हुए हैं, ये सभी एडजेक्टिव्स हैं, हमें अपोजिट एडजेक्टिव्स मैच करने हैं। ठीक है, जैसे कि पहला है लाइट। अब लाइट का अपोजिट एडजेक्टिव क्या होगा? लाइट का अपोजिट होगा डार्क। ठीक है, then we have tall. Tall यानी लंबा, तो उसका अपोजिट होगा शॉर्ट यानी छोटा। Then empty, empty मतलब खाली, तो इसका अपोजिट क्या होगा? फुल, भरा हुआ। ओल्ड, ओल्ड यानी क्या होता है ओल्ड का मतलब? ओल्ड का मतलब दो होते हैं, एक पुराना भी होता है, एक बुढ़ा भी होता है। तो देखते हैं इधर कौन सा अपोजिट हमें गिवन है। इधर हमें गिवन है यंग यानी जवान, और अगर इधर ओल्ड के साथ न्यू होता तो हम न्यू लिखते फिर। ड्राई, ड्राई यानी सूखा हुआ, तो इसका अपोजिट होगा वेट, गीला। और आखिरी में है हार्ड, जिसका अपोजिट होगा सॉफ्ट। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये हमने मैच करे हैं अपोजिट एडजेक्टिव्स।